Hello friends और welcome back to my channel. आप सभी ने मेरे lippan art को बहुत पसंद किया तो लेके आई हूँ एक दूसरा बहुत ही खूबसूरत पीस जो आपके घर की दीवारों पे अगर लगाएंगे ना तो वहाँ चार चांद लगने वाले हैं, बिलीव मी। और सारे टिप्स एंड ट्रिक्स इस वीडियो में शेयर करूँगी तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा। पसंद आए तो दूसरों को भी शेयर करना ना भूलें। यहाँ मैंने 12 इंच का एमडीएफ बोर्ड ले लिया है, उसका सेंटर निकाल लिया है। सेंटर कैसे निकालते हैं देखना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम में रील में मैंने बताया है, ज़रूर देख लीजिए। इसके बाद मैंने ग्रीड्स बना लिया है जैसे मांडला के लिए बनाते हैं और पेटल्स ड्रॉ कर लिया है। अच्छा, एक लीफ पैटर्न के लिए आप इस तरह से कोई भी कटोरी या प्रो सर्कल का यूज़ करके परफेक्ट लीफ बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, है ना, बहुत ही आसान। प्रो सर्कल के बदले आप छोटा सा कोई ढक्कन, कोई कटोरी ये भी यूज़ कर सकते हैं परफेक्ट लीव्स बनाने के लिए। या आप पेपर पे एक लीफ बना ले, उसके बाद सारे लीफ को आप ट्रेस कर ले। तो ये सारे जो छोटे मोटे टिप्स हैं ये मैं अपने इंस्टाग्राम रील पे शेयर करती रहती हूँ, ज़रूर चेकआउट करिएगा। चलिए बातों बातों में हमारा डिज़ाइन तो कंप्लीट हो चुका है, अब बारी है क्ले की। मैं यहाँ फेविक्रिल का मोल्डेड क्ले यूज़ कर रही हूँ। इवन रोल अगर करेंगे तभी आपका lippan art एकदम परफेक्ट दिखेगा। और सर्कल में कटिंग देख लीजिए, आपको डायगोनल कटिंग करनी है और इस तरह से हल्की से जॉइन करना है ताकि हमारे जो जॉइंट्स है वो दिखे नहीं। Minimal joint is a key word to a beautiful Lippan art. Glue लगाते समय भी एक बात का ज़रूर ध्यान दें, एक्सेस ग्लू नहीं लगाना है आपको, कम ग्लू भी नहीं लगाना है। और क्ले को हल्का हल्का दबाते हुए स्टिक करते जाए ताकि बीच में कोई गैप ना रहे और क्ले फिर सूख जाएगा तो बाद में ये स्टिक नहीं होगा। और एक बात ध्यान रखें, minimum joints is a key word to beautiful Lippan art, तो इसलिए हमें मिनिमम जॉइंट्स करने हैं। यहाँ मैंने पूरा पेटल एक ही इसमें मैंने कर लिया है और ये जो सेकंड पेटल कर रही हूँ ये भी तरीका आप देख लीजिए, सिर्फ तीन साइड हम इसको कर रहे हैं। और जहाँ पे भी आप साइड्स भी स्टिक कर रहे हैं ना वहाँ पे भी आप थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाते जाएं। जब भी आप पेटल्स बना रहे हैं या आप स्क्वायर, ट्रायंगल कोई भी शेप बना रहे हैं जिसमें स्ट्रेट लाइन है तो आप नाइफ़ या स्केल की मदद से उसको स्ट्रेट कर सकते हैं। देखिए मैं जहाँ जैसे यहाँ नाइफ़ का यूज़ कर रही हूँ इसे स्ट्रेट करने के लिए, इसी तरह से आप नाइफ़ या स्केल का यूज़ कर सकते हैं। जब एक लेवल हमारा कंप्लीट हो जाए उसके बाद ही आप दूसरा लेवल पे जाएं। जैसे मुझे तो आदत हो चुकी है आप क्ले के साथ कैसे काम करने की, बट अगर पहली बार आप बना रहे हैं तो एक लेवल को कम्प्लीटली सूखने दें, उसके बाद दूसरा लेवल करेंगे ना तो आपको ईजी हो जाएगा। क्योंकि जब हम कटिंग करते हैं तो अगर पहले लेवल वाला फ्रेश क्ले होगा तो वो भी डैमेज होने के चांसेस हो जाते हैं, डी शेप होने के चांसेस हो जाते हैं। तो देखिए मैं कटिंग कैसे कर रही हूँ उस पर आप गौर फरमाइएगा फ्रेंड्स, क्योंकि कटिंग अगर परफेक्ट होती है तो आपका जो पीस है एकदम परफेक्ट दिखता है। जब भी आप क्ले वर्क करते हैं तो एक बात का ज़रूर ध्यान दें कि सारा का सारा जो क्ले है वो एक साथ मिक्स ना करें। जो मोल्डेड क्ले आता है उसके मैं चार से पाँच हिस्से कर लेती हूँ और एक हिस्सा एट अ टाइम मैं मिक्स करती हूँ, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाता है।
वेस्टेज ना हो तो ये एक टिप आप ज़रूर याद रखिएगा। और ये देखिए मेरा पेटल कंप्लीट हो गया है। जब भी हम क्ले वर्क करते हैं कुछ ना कुछ क्ले बच ही जाता है, तो मैं क्या करती हूँ, जो बचा हुआ क्ले है जो थोड़ा हार्ड होने होने ही वाला है उसके मैं इस तरह से लीफ बना लेती हूँ। ये लीफ आप कोई भी आर्ट पीस में आपके यूज़ कर सकते हैं और अगर बने रहते हैं तो झटपट आप इसे चिपका भी सकते हैं। तो जैसे जैसे बचते जाते हैं मैं इस तरह से लीफ पैटर्न बना लेती हूँ, या और भी पैटर्न्स हैं जो हमें lippan art में काम आते हैं वो मैं बना लेती हूँ। नाइफ से इस तरह से बीच में एक लाइन भी कर लूँगी। अब इसे सूखने देते हैं। ये देखिए, तो कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। अगर आपका क्ले ड्राई हो रहा है तो इस तरह से लीव्स बना के भी आप रख सकते हैं। चलिए आगे का करते हैं हम। जैसे मैंने कहा हमें जॉइंट्स कम रखने हैं, इसलिए मैं यहाँ ये जो लास्ट लाइन है इसको मैं पूरा का पूरा इसी तरह से कर रही हूँ, बीच में से कट नहीं कर रही हूँ। और जब कट करें तो एकदम आराम से आप कट करें और परफेक्टली कट करें, थोड़ा सा भी छोटा ना कट करें। और इस तरह से आप इसको शेप देते जाएं। ये देखिए, जब तक आप सेटिस्फाई ना हो इसके शेप से तब तक आप दूसरे इस पे मत जाइएगा। और ये देखिए इस तरह से आप प्रोटेक्टर, स्केल या आपकी फिंगर की हेल्प से इसको शेप दे सकते हैं। तो देखिए मेरा क्ले वर्क रेडी है। अब इसे कम्प्लीटली सूखने देते हैं। चार घंटे हो चुके हैं, कम्प्लीटली ये सूख चुका है फ्रेंड्स। अब इसको प्राइमर लगाएंगे। बोर्ड को प्राइमर क्यों लगाते हैं? अगर आप बोर्ड को बचाना चाहते हैं पानी से, ख़राब ना हो आपका आर्ट वर्क, तो प्राइमर ज़रूर लगाएं। इससे और भी फ़ायदे हैं कि बोर्ड तो प्रोटेक्टेड रहता ही है, साथ ही में जो कलर इसके ऊपर लगाएंगे वो एकदम स्मूथ आता है, यानी ब्रश के स्ट्रोक्स कम दिखेंगे। तो आप प्राइमर का दूसरा ऑल्टरनेटिव है जेसो, तो आप जेसो भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए बातों बातों में मैं तो भूल ही गई कि यहाँ मुझे लीफ स्टिक करने थे। तो चलिए पहले मैंने ये जो लीव्स हमने बनाए थे बचे हुए छोटे छोटे क्ले से, वो मैं यहाँ स्टिक कर देती हूँ ताकि इस पर भी प्राइमर लग जाए और बाद में हमारी जो कलर है एकदम स्मूथली हो सके। तो सारे लीव्स मैंने यहाँ चिपका दिए हैं एकदम परफेक्टली और अब वो सूखते हैं तब तक मैं यहाँ ऊपर की साइड प्राइमर लगा लेती हूँ। एजेस पे भी आपको प्राइमर लगाना है और पीछे भी आपको प्राइमर लगाना है, क्योंकि बोर्ड तो हमें पूरा प्रोटेक्ट करना है। स्पेशली पीछे ही जब दीवार पे लगाते हैं तो पानी वानी लगने के चांस होते हैं अगर दीवार में पानी आ रहा है। जब प्राइमर सूख जाए इसके बाद हम वाइट कोट करेंगे। वाइट कोट करने से क्या होता है, जो भी कलर हम अप्लाई करेंगे इसके ऊपर वो एकदम खिल के आता है। आप खुद चेक कर लीजिए, डायरेक्टली बोर्ड पे लगाते हैं ना तो तीन चार कोट लगाने पड़ते हैं, फिर भी कलर उतना अच्छा नहीं दिखता, इतना खिल के नहीं आता। इसलिए वाइट कलर आप अच्छी तरह से लगाए। देखिए जैसे मैं ब्रश चला रही हूँ एकदम कोना कोना, बिल्कुल भी एक कोना भी छूटना नहीं चाहिए। क्लीन वर्क के लिए ये भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप है। तो यहाँ मैंने पूरा वाइट कलर कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। अब चलिए कलरिंग की बारी है। तो यहाँ मैंने येलो कलर लिया है और येलो कलर से अब ये जो फर्स्ट हमारी जो लाइन है उसको पूरा येलो कलर कर लूँगी।
कलरिंग आपको बहुत ही आराम से करना है फ्रेंड्स, ताकि आपको बार बार फिनिशिंग ना करना पड़े, फिर उसमें बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। और कलरिंग करने के बाद आप ऊपर इस तरह से थोड़ा सा स्पंज से डैप कर लें, इससे जो टेक्सचर है ना बहुत ही बढ़िया दिखता है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। इसके बाद जो सेकंड लाइन है इसमें मैं ऑरेंज कलर लगा रही हूँ, तो मैंने वाइट में ऑरेंज कलर को मिक्स कर दिया था। और आप ले लें एक नंबर का ही ब्रश और एक नंबर के ब्रश को इस तरह से घुमाते हुए, यानी हर एक एरिया आपको कवर करते हुए कलर करना है। इसके बाद मैंने वाइट में रेड मिला के पिंक बना लिया और पिंक से मैं ये थर्ड लाइन को कलर कर रही हूँ। इसी तरह से आप आपके चॉइस के हिसाब से कोई भी कलर कॉम्बिनेशन को क्रिएट कर सकते हैं, या वाइट भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। अब चलिए मैंने yellow, orange, pink, green and blue इस तरह से मैंने कलर कर लिया है। अब चलिए इसका लुक और बढ़ाने के लिए हम इस पे डॉट्स बनाते हैं। तो डॉट्स बनाने के लिए इस तरह के डॉटिंग टूल्स इजीली मार्केट में अवेलेबल है। नहीं है आपके पास, टेंशन मत लो फ्रेंड्स। आप अगरबत्ती की स्टिक है, मैच स्टिक है, ईयर बड है या टूथपिक है या एम्प्टी रिफिल से भी आप इस तरह से डॉट क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं ये डॉट मैं पूरा वाइट से लगा रही हूँ क्योंकि काफ़ी कलरफुल हमारा ये जो lippan art है, तो इस तरह से मैं सारे डॉट्स बनाते जा रही हूँ। और ये जो येलो में डॉट्स करने हैं ना, वो बड़े से छोटे छोटे पे जाना है आपको, और जब आप जिस साइड करें ना उसके अपोजिट साइड आपका हाथ होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से, ये देख सकते हैं आप, घुमा घुमा के आपको ये डॉटिंग करनी है। बहुत ही सुंदर पीस रेडी हो रहा है। अब तक पसंद आ रहा है तो ज़रूर लाइक करें। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है फ्रेंड्स इस टाइप के वीडियो बनाने में। ऑरेंज में भी मैं इस तरह से डॉट दूंगी। एक और बात, जब भी आप डॉट देते ना, इक्वल नंबर ऑफ डॉट्स दें। जैसे यहाँ मैं सेंटर में एक बड़ा डॉट दे रही हूँ, साइड में मैंने सात डॉट दिए हैं, तो अदर साइड भी सात डॉट ही आने चाहिए। ऐसे नहीं कि नौ दस आ जाए या तीन चार आ जाए। तो नंबर भी आपको गिनने हैं, जब भी आप डॉट्स देते हैं उतने ही डॉट्स आपको हर एक पीस में लगाना होगा ताकि हमारा जो पीस है एकदम परफेक्ट दिखे। तो ये देखिए मैंने पिंक में भी डॉटिंग कर लिया है। उसी तरह से अब मैं ग्रीन में भी डॉट कर रही हूँ, एक बड़ा एंड फिर छोटे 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 छोटे, इस तरह से आप डॉट्स करें। तो मैंने ये डॉटिंग भी कर ली है। अब लास्ट में मैं थोड़ा सा मिरर लगा के देख रही हूँ कि कौन सा मिरर मैं लगाऊंगी यहाँ। तो टीयर ड्रॉप शेप है, ये डायमंड शेप है, या इस तरह से ट्रायंगल प्लेस करूँ। अभी मैंने कुछ सोचा नहीं है लास्ट लाइन के लिए, तो कैसे डॉटिंग करूँ ये सोच रही हूँ। तो आप इस तरह से मिरर रख के भी सोच सकते हैं कि आपको कहाँ डॉटिंग करनी है। तो मैं अभी फाइनल मैंने कर लिया है कि मैं टीयर ड्रॉप शेप ही लगाऊंगी और उसके सेंटर से मैं डॉटिंग शुरू करूँगी। तो सेंटर में एक बड़ा डॉट लगाऊंगी, ये देखिए इस तरह से, और फिर छोटे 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 करके डॉट्स कर कर लूँगी। ये देखिए वाइट कलर लगाने से एकदम खिल के आ रहा है फ्रेंड्स ये पीस, ये देख सकते हैं आप।
वाह, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। तो देखिए मैं फिर से आपको बता रही हूँ, एक बड़ा सा सेंटर में डॉट लगाएंगे और फिर छोटा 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 डॉट्स आपको काउंट करना है फ्रेंड्स, ताकि आपका जो आर्ट पीस है एकदम परफेक्ट बने। तो सारे डॉट्स मैंने कर लिए हैं, देख सकते हैं आप कितना सुंदर ये आर्ट पीस लग रहा है। अब इसको सूखने देते हैं। जब तक ये डॉट सूख रहे हैं तब तक हम एक और काम कर सकते हैं फिनिशिंग का। जी हाँ फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी आपको एक आर्ट पीस बना रहे हैं जिसमें ये सारे कलर्स हैं और स्पेशली कलर्स बना के यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा कलर बचा के भी रखें। जहाँ पे भी आपको लग रहा है कि पिंक कलर जैसे यहाँ ऑरेंज पे ओवरलैप हो रहा था तो मैं ऑरेंज को फिनिशिंग दे रही हूँ। फिनिशिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब भी आप सेल करते हैं आर्ट वर्क तो लोग घुमा घुमा के आपका आर्ट पीस देखते हैं, इसलिए आगे पीछे एजेस पे सब जगह आप अच्छी तरह से फिनिशिंग दे दो। इसके बाद आप आपका आर्ट वर्क को सील करें वार्निश से। मैं यहाँ ब्रूस्टो का मैट वार्निश यूज़ कर रही हूँ। वार्निश सूखने के बाद हम लगा देंगे मिरर। मिरर यहाँ मैंने ऑलरेडी डिसाइड करके रखा था कि कहाँ कौन से शेप में मुझे कौन सा मिरर प्लेस करना है। एक जो गलती सभी लोग करते हैं, क्या कर लेते हैं, पहले डिज़ाइन बना लेते हैं फिर उसके अंदर मिरर फिट होते ही नहीं हैं। ऐसी ही टिप्स के लिए आप मेरी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं फ्रेंड्स। मैं वन टू वन यानी इंडिविजुअल क्लासेस लेती हूँ और Full Detailing आपको सिखाऊंगी, वो भी आपके टाइम स्पेस पे। यानी अगर आप छः दिन लेना चाहते हो तो छः दिन ले सकते हो, आप आठ दिन में सीख सकते हो या आप चार दिन में भी सीख सकते हो। तो यहाँ कोई टाइम लिमिट नहीं है और लाइफ टाइम आपको सपोर्ट देने वाली हूँ। तो अगर ज्वाइन करना चाहते हैं lippan art पूरा डिटेलिंग सीखना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन क्लासेस भी लेती हूँ। तो सारे मिरर्स यहाँ मैं लगा रही हूँ देखिए। और जब भी आप मिरर लगाएं ना तो ग्लू भी ज़्यादा ना लगाएं क्योंकि ग्लू साइड में से जो बाहर निकलता है फिर सूखने के बाद वो अच्छा नहीं दिखता, इसलिए ग्लू आपको बस मिरर के अंदर रहे उतना ही लगाना है। तो देखिए यहाँ मैंने टीयर ड्रॉप शेप भी लगा दिया। ये देखिए हमारा जो मिरर वर्क है वो भी कंप्लीट है, बट अभी तक ये पीस कंप्लीट नहीं हुआ है। मिरर को साफ करना भी ज़रूरी है। जब सारे मिरर एकदम अच्छी तरह से चिपक जाए उसके बाद आप एक छोटा सा कॉटन का कपड़ा गीला कर ले और उससे आप मिरर को पोंछ ले, जहाँ जहाँ स्पेशली ग्लू अगर लगा है मिरर पर तो इस तरह से पोंछ ले। उसके बाद सूखे कपड़े से पोंछ ले। ये देखिए हर एक मिरर आपको क्लीन करना है क्योंकि जब हम स्टिक करते हैं तो हमारे फिंगरप्रिंट्स लग जाते हैं। तो रेडी हो चुका है हमारा lippan art. डिज़ाइन और कलर कॉम्बिनेशन कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वैसे मैं ऑर्डर्स भी लेती हूँ, कस्टमाइजेशन भी अवेलेबल है, तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे ज़रूर डीएम करें। और ये परफेक्ट गिफ्टिंग मटेरियल है फ्रेंड्स, आप किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं हाउस वार्मिंग, बर्थडे या एनिवर्सरीज़ पर। ये उनके घर में चार चांद ही लगाने वाला है। कैसा लगा ये वाला आर्ट पीस, इसके लिए भी कमेंट करें। Like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.